Ram का अस्तित्व लोग नकारते हैं, तो हर चीज नकार देने से तो कुछ ना बचेगी ना। फिर हम क्यों, हमने तो महात्मा गांधी को देखा ही नहीं, फिर हम भी मानने लगे नहीं जी महात्मा गांधी राम के कोई हुए ही नहीं। भाई वो तो इतिहास जो कहेगा मानना पड़ेगा ना। इतिहास कहता है कि महात्मा गांधी हुए हैं, इतिहास कहता है कि पृथ्वीराज, कि आप में से किसी ने पृथ्वीराज चौहान को देखा, शिवाजी को देखा, आपने किसी ने देखा, झांसी की रानी को देखा? पर नहीं देखा। इससे यह सिद्ध थोड़ी होता कि नहीं जी नहीं थे। भाई इतिहास पढ़ा है ना, जो इतिहास महात्मा गांधी के होने का प्रमाण देता है वही इतिहास महाभारत का राम और कृष्ण के होने का भी प्रमाण दे रहा है। तो आप एक इतिहास मान रहे हैं, एक नहीं मान रहे हैं, ये गलत बात है।
मेरे पास एक और आरोप है आपके ऊपर, आपकी अधिकतर नसीहतें जो हैं वो महिलाओं के लिए होती हैं, ये एक बड़ा आरोप है आपके ऊपर।
क्या है ये? पेन, कलम। अब बताओ इसमें, अब हमने इसको खोल दिया, अब क्या दिख रहा है, है ना? अब इसका ये हिस्सा भी दिख रहा है जहां से लिखा जाता है। अब हमने इसको ढक्कन से ढक दिया, ये देखो अब नहीं दिख रहा है ना। अब हम ही खोल खोल के दिखाएं और सामने वाले से कहें कि तुम अपनी सोच बदलो, तो ये कहां तक सही है? देखो, जो हीरा होता है ना, हीरे की दुकान में हीरा अंदर होता है और जो सरिया होता है वो दुकान में बाहर पड़ा रहता है। लड़के तो सरिया की तरह हैं, जबकि बेटियां हीरे की तरह हैं। हीरे की कीमत ज़्यादा होती है, इसलिए हीरे को संभाल कर रखा जाता है, संजो के रखा जाता है। हमने तो बाप दादों से यही सुना है कि बेटियां दोनों कुलों का कल्याण करती हैं, माता के कुल का और पिता के कुल का, और वहां ससुर और सास और पति के कुल का। तो दोनों कुलों की जिम्मेदारी बेटी के ऊपर है, तो बेटे से ज्यादा जिम्मेदार कौन हुई? बेटी हुई, तो ज्यादा जिम्मेदार है।
तो इसी वजह से आप उनके कपड़ों पर, विवाह पर, यहां तक कि उनके हनीमून पर भी आजकल आप बोलते हैं और टिप्पणी करते हैं, और आपकी सोच को फिर एक बड़ा वर्ग है वो पुरुषवादी बचा ब, आ, आ, बताता है। मेरे पास वीडियो भी है, मैं दिखा सकता हूं आपको,
आप दिखाइए, बिल्कुल दिखाइए, लेकिन वो वीडियो केवल पांच सेकंड की है, दस सेकंड की है, उसका पूरा आगे पीछे तो सुनिए।
सुन लेते हैं।
हाँ हाँ बिल्कुल। पहले के लोग पति पत्नी, पहले के लोग शादी होती थी तो शादी के बाद सबसे पहले घर में सत्यनारायण भगवान की कथा होती थी, पूजा पाठ होती थी। आजकल तो शादी हुई और पहले ही टिकट हो जाती है घूमने की, वहां जाएंगे, वहां ये मूवी देखेंगे, ये पिक्चर देखेंगे, यहाँ घूमेंगे, उस पार्क में, इस पर।
बताइए महाराज जी।
शादी करना बहुत आवश्यक है और शादी के बाद आपकी जो रीति रिवाज हैं, हमने पुरानी रीतियां देखी कि शादी के बाद पहले बहू आती है तो वहां पर कुल देवताओं की पूजा होती है, अपने देवी देवताओं की उपासना होती है, बड़े बुजुर्गों को प्रणाम होता है, गांव में कुल देवता, स्थान देवता, ग्राम देवता को प्रणाम होता है। फिर आप जाइए, एंजॉय करिए, कोई रोक थोड़ी रहा है, पर एक मर्यादा है।
पर आज के लोग एंजॉय करना चाहते हैं।
सोचिए, नहीं भैया आपकी बात ठीक है, आपकी बात बिल्कुल ठीक है, मैं मैं क्यों पाबंदी लगाऊंगा, मैं कौन होता हूं। लेकिन एक नसीहत, एक आपका भाई, आपका बेटा, आपका अपना होने के नाते आपने मुझे यहाँ बिठाया है ना, तो इसके नाते मैं आपको एक सलाह तो दे ही सकता हूं कि देखिए, आज की आपाधापी में मत जाइए, आज की चमक में मत जाइए, जाइए लेकिन अपने संस्कारों, आप मॉडल बनिए, आप इक्कीसवीं सदी में तो हैं, लेकिन संस्कारों को भुलाकर क्या पाओगे। आप आगे बढ़ेंगे संस्कारों को लेकर तो कल आपके बच्चों को आप संस्कार दे पाएंगे। जब आज आप ऐसे हैं, संस्कारहीन हो जाएंगे, तो आप अपने बच्चों को क्या सिखाएंगे। हमारे भारत की पहचान संस्कारों से है। आप बेटा खूब पढ़ो, खूब लिखो, खूब एंजॉय करो, लेकिन संस्कार ना जाएं।
लेकिन अब आपने एक सवाल पूछा एक महिला से, आपके कितने पति है, ये संस, ये संस्कार वाला सवाल है।
आपकी शादी हो गई?
हाँ जी, हो गई।
पति कितने हैं?
पति तो एक ही है।
एक है?
हाँ।
एक ही है, फिर ठीक है।
हाँ जी, हाँ जी।
तो जब पति एक है तो दूसरा हो सकता है
फिलहाल तो नहीं,
भविष्य में?
भविष्य में भी नहीं।
एक महिला ने मेरे से पूछा कि महाराज जी क्या मैं फलाने बाबा को भगवान मान लूं? तो मैंने कहा भाई भगवान किसको, सबको थोड़ी माना जाता है बेटा। मैंने कहा आपका विवाह हुआ? हाँ हुआ। मैंने कहा पति कितने हैं? बोला एक। मैंने कहा दो हो सकते हैं? बोले फिलहाल तो नहीं। मैंने कहा फ्यूचर में? बोले फ्यूचर में भी नहीं। मैंने कहा जब पति दो नहीं हो सकते बेटा तो ईश्वर भी दो नहीं हो सकते। एक ओ ब्रह्म द्वितीयो नास्ति, एक ब्रह्म का सिद्धांत है, ईश्वर एक थे, एक है, एक रहेंगे। तो मैंने समझाने उसके तर्क को, क्या है, तर्क को तर्क से ही काटा जाता है, तो तर्क को मैंने तर्क से काटा।
आपके तर्क ही विवाद का कारण बन जाते हैं
अब वो वो लोग बनाते हैं जो तर्कशास्त्र जानते नहीं।
जो तर्क शास्त्र जानते नहीं।
<laughs>
सुबुही खान है हमारे साथ यहाँ पर, वो पेशे से एडवोकेट भी हैं, उस सवाल पूछा जाती हैं।
प्रणाम महाराज जी। आ, मेरा नाम सुबूही खान है। मैं एक भारतीय सनातनी मुसलमान हूँ।
वाह,
सनातन धर्म के प्रति मेरे मन में बहुत सम्मान है, क्योंकि मुझे अपने जीवन के अधिकतर सवालों के जवाब वहाँ पर मिले हैं। यहाँ आने से पहले आपकी कुछ क्लिप्स मेरे पास आई थी, जो देखकर जब मैं यहाँ आई तो मैं आपके बारे में कुछ और सोचती थी, लेकिन मैं अभी तक आपने मेरे सामने इस मंच से ऐसी कोई भी बात नहीं कही है जिसको मैं गलत सोचूं या गलत समझूं। जिन चीज़ों को मुझे गलत लगा और मैं आपसे सवाल पूछना चाहती थी, वो नारी से रिलेटेड ही सारे सवाल थे। ये मुझे अच्छा लगा कि आपने अपनी गलती मानी कि हाँ मेरे मुंह से वो गलत निकल गया, लेकिन एक मन में एक छोटी सी कसक ये है कि आपके ऊपर जितने भी आरोप लग रहे हैं वो नारी से संबंधित ही विषयों पर आपकी ज़बान फिसली है, चाहे वो आपके कितने पति हो कहना हो, या फिर आपने किसका दूध पिया है किसी व्यक्ति को कहना हो, या किसी महिला से ये पूछना हो कि तुम्हारे कितने पति हैं। तो मुझे लगता है कि मैं चाहती हूँ कि आप इस मन से ये क्लियर करिए कि सनातन धर्म में या आपकी दृष्टि में नारी की क्या जगह है।
मैं नारियों का कितना सम्मान करता हूं, इसके लिए आप कभी वृंदावन आइए। जो बेटे अपनी माँ को घर से निकाल देते हैं, ऐसी दो सौ अस्सी वृद्ध माएँ वहाँ रहती हैं और सभी माओ के मैं खुद अपने हाथ से पांव दबाता हूँ, चरण दबाता हूँ। इससे बड़ा नारी का सम्मान, देखो एक होता है व्यक्ति नारी का सम्मान करो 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 करना चाहिए, एक तो केवल मुंह से बोलता है, लेकिन आपका जो भाई बैठा है आपके सामने, ये केवल अपने मुंह से कहता नहीं है, ये केवल करके दिखाता है। और जो बातें आप तक क्लिप के द्वारा पहुंचती हैं ना, वो माइनर बातें हैं, वो तो काट छांट के पहुंचती हैं। नारियों के प्रति मैंने तो सदा से सेवा का भाव रखा है। अभी परसों के दिन परसों के दिन ही एक माँ की मृत्यु हुई गौरी गोपाल आश्रम में, वृद्ध माँ, उनका भी कुछ दिन अटैक आया था, कुछ दिन पहले इलाज कराया, छल्ले डले, छह महीने जीवित थी, फिर दूसरा अटैक आया, वो चली गई। उनके बेटे को फोन लगाया, बेटी को फोन लगाया, परिवार को फोन लगाया, माँ चली गई, आओ अंतिम दर्शन कर लो, कंधा दे दो और चिता पे आग लगा दो। साफ मना कर दिया बेटों ने, हमें फुर्सत नहीं है, आप ही कर देना सब। तब मैंने स्वयं ने कंधा दिया, स्वयं ने सेवा की। जो बंद तेरहवीं से लेके बरसी से लेके सारा काम होता है। इससे बड़ा नारी का सम्मान क्या होगा? खुद की औलाद घर से निकालती है और यह दास उनको कंधा देता है।